मोदी जी सरे आम दिन दहारे चौट चौरा उनको चाबुक से भी पीटेंगे ना तब भी वो कहेंगे बहुत मज़ा आ रहा है आप लोग बता दीजिए इस प्रदेश में बीजेपी को कौन हरा सकता है कि उनका दिल थोरा थोरा बैमान हो गया लिटिल लिटिल क्यों साहब ये इमान हराम कैसे हो गया ये बैमानी कहां से आई ये जो जैसान का पपा है जैसान का पपा है इसका बुद्धी तब क्या हो गया था जब थप्रप्टिस गर में हमारे पार साच से ज़ादा सीट है इसके बुद्धी को तब क्या हो गया जब हिमाचल में हमने सरकार बना ली इसके बुद्धी को तब क्या हो गया जब राजिस्थान में हमने सरकार बचा ली सरकार कहां ये तोर ले रहे हैं और सरकार कहां ये नहीं तोर पा रहे हैं उसको तो आप समझते हैं न, प्रधान मंद्री तो हो नहीं, इसलिए मन की बात नहीं करूँगा, आपके हमारे देल की बात करूँगा, अभी भी अगर आप बातिय जनता पार्टी के नेताओं का तक्रीर सुनेंगे, उनका भाशन सुनेंगे, तो वो इस चुनाव में भी यह दम भरते हैं, कि हम छोटा मोदी बनेंगे, और यह जो खेल है, यह खेल कोई नया नहीं है, इनके पुर्खे, जिन अंग्रेजों की चापलूसी करते थे, इनी से यह सीप करके आएं, असली मसला यह है, कहते हैं, कि जो कभी पाव में छाले नहीं देखे हैं, उसको दूसरे का दर्ध समझ में नहीं आया है, एक बात बोलते हैं न, बंदर क्या जाने आदी का स्वाद, इस मुहावरे को हमने थोड़ा बदल दिया है, बंदर क्या जाने आदी का स्वाद, और भाजपाई क्या जाने आजादी का स्वाद, देश की आजादी के लिए अ इनके पुर्ख्यों ने अगर कुर्वानी दी होती हस्तों हस्ते भांसी का भंदा चुमा होता जेलों में रहकर के अपनी जवानी गवाई होती तब पता चलता न कि टूइट करने से आजादी नहीं मिली थी वाफसेट पर जुटा मेसेज भेलाने से आजादी नहीं मिली थी देश की कुर्वानी देने में सारो लोग सामिल थे सबका खून इस कुर्वानी में सामिल है असली मसला ये है कि वो सीधे-सीधे भाजबा के लिए वोट नहीं मांग सकते हैं क्योंकि अगर सीधे-सीधे भाजबा के लिए वोट मांगें तो कल को लोग उनसे पूछेगा लोग रहा चलते पूछेगे तो उन्होंने नया सबुफा छोड़ दिया है आप इसको अपने दिल पे मत लीजिए गा इस इस साथिमा भाईबा हम आपको कह रहे हैं आप बिल्कुल इसको दिल पे मत लीजिए अरे आपके बच्चे भी कभी आपसे नाराज हो जाते होंगे तो असली मसला इसमें कुछ और है सीधे-सीधे भाजबा का वोट नहीं मांग सकते हैं तो उनका इमान थोड़ा डोल गया है थोड़ा हिल गया है तो उन्होंने ये सबूफा छोड़ दिया है अगर आप चाहते हैं कि आपके वोट की चोड़ी ना हो, आप जिसको वोट दिये हैं, जिस पार्टी को वोट दिये हैं, उसकी ही सरकार बने, इसके लिए जरूरी है कि मैजिक नंबर से जादा हमारे पास नंबर हो, लगाई बिलकुल आमने सामने का है, इसमें कोई कंफ्यू आम दिन दहारे चौड चौरा उनको चाबुक सरी पीटेंगे ना, तब भी ओ कहेंगे बहुत मजा आ रहा है, तो उनका क्या कहना है, आप लोग बता दिजिए, इस प्रदेश में बीजेपी को कौन हरा सकता है, यह सब लोग अपने मर में बताईए, तो अगर आपको भाज है, फिर इधार उधार क्यों वोट बरबाद कीजिएगा, सिधा भाजबा को वोट दे दिजिए, अगर भाजबा को वोट नहीं देना है, भाजबा की सरकार पलग नहीं है, तो आपके पास एक मातर विकल्प है, क्या है उसका नाम? भारतिये रास्त्रिये कॉंग्रेस उसक है, तो हमारे बच्चों के लिए स्कूल भी बनाना परेगा, स्कूल भी बनाना परेगा, स्कूल भी बनाना परेगा, इसलिए मैं आप अमाम लोगों से यह आगरा करना चाहता हूँ, कि पूरा देस आपके तरफ टक्टकी लगाए, उमीद वरी नजरों से देख रहा है, औ और आप इस उम्मीद पे पानी नहीं फिरने देंगें, हमारा ऐसा मानना है। तो मैं आप से यही आग्रा करना चाहता हूँ, यह लडाई दो दन के बीच की लडाई नहीं है, यह लडाई दो बिचार के बीच की लडाई है। और अगर आप मुहपत भरोसा करने वाले लोग हैं, बने मुहपत भरोसा करने वाले लोग हैं की नहीं हैं। आद उटा करके बताईए। इस देश पर बचाने वाले लोग हैं की नहीं हैं। इसी आसरा और विश्वास के साथ आप तमाम लोगों को एक बार दिल से दिल से शुक्रिया आदा करता हूँ शुक्रिया इंकलाब दिन्दावार जैहिन जैभारत जैपॉ